ओम श्री गणेशाय नमः। आज गुरुवार संकष्टी चतुर्थी है। बहुला चतुर्थी के नाम से भी इसे सुंदर स्वरूप में जाना जाता है। व्रत की कथा सुनेंगे जो चौथ माता से संबंधित है और आज के दिन सुनना बहुत लाभकारी और श्रेष्ठ माना जाता है। साथ ही आज तीन उपवास एक साथ होने के कारण यह दिन चमत्कारी हो गया है। आज जो भक्त कजरी तीज का व्रत करते हैं, जिसे सातुड़ी तीज कहा जाता है, वह भी है। ऐसे में व्रत की कथा सुनना भाग्य की रेखाओं को चमका देता है। सबसे पहले जानते हैं पूजा का शुभ मुहूर्त। आज गोधूली पूजा का शुभ मुहूर्त शाम को पाँच बजकर छियालीस मिनट से शाम सात बजकर बारह मिनट के आसपास हो रहा है। जो भक्तजन आवश्यक रूप से बहुला चतुर्थी का पूजन करते हैं, वह दिन भर उपवास रखकर इस शुभ समय में ही पूजा करते हैं, श्रेष्ठ फल मिलते हैं। हालांकि चतुर्थी व्रत की भी पूजा कई क्षेत्रों में शाम को की जाती है, कई क्षेत्रों में दोपहर के समय या सुबह के समय कर ली जाती है। दूसरा जो दोपहर में शुभ मुहूर्त हो रहा है अभिजीत मुहूर्त के स्वरूप में, वह बारह बजकर चार मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट के आसपास हो रहा है। इस शुभ समय में भी आप पूजा आराधना कर सकते हैं। अब जानते हैं राहु काल का समय जो कि अशुभ माना जाता है। इस समय कोई श्रेष्ठ कार्य करने से स्वयं को रोकिएगा। राहु काल का समय दो बजकर चार मिनट से तीन बजकर उनतालीस मिनट के आसपास हो रहा है। इस समय कोई श्रेष्ठ कार्य करने से बचिएगा। अब सुनते हैं सुंदर विशेष और अपने आप में अद्भुत चौथ माता की कथा। मेरे साथ आप सभी भी बोलिए, चौथ माता की जय, श्री गणेश जी महाराज की जय, हर हर महादेव। आप सभी के इष्ट पितरों को प्रणाम करते हुए आरंभ करते हैं। एक नगर में एक बूढ़ी माँ रहती थी। वह अपने बेटे की सलामती के लिए बारह महीने की चौथ का व्रत किया करती थी। हर चौथ को पंसारी से थोड़ा सा गुड़ और घी लाकर चार लड्डू बनाती, एक उसमें से बेटे को देती, एक से पूजा करती, एक हथकार के लिए निकालती और एक चांद उगने पर खुद खा लेती थी। एक बार उसका बेटा ताई से मिलने गया। ताई ने चतुर्थी का व्रत रखा था। ताई ने पूछा, मैं तो बारह जो है चतुर्थी के व्रत करती हूँ। ताई बोली, तेरी माँ तेरी कमाई से तर माल खा के बारह चौथ कर लेती है, तू परदेश जावे तो वह एक भी चौथ नहीं करेगी। लड़के को लगा ताई सच बोल रही है। घर आकर माँ से कहा, मैं परदेश जा रहा हूँ, यहाँ तू मेरी कमाई खाने पीने में ही उड़ा देना। बेटे ने समझाकर, माँ ने समझाकर रोकना चाहा, पर बेटे ने एक न मानी। भक्तजनों, माँ ने उसे साथ ले जाने के लिए चौथ माता के आखे दिए, अर्थात जो पूजा में गेहूं रखे जाते हैं वह दिए, और कहा, मुसीबत में ये तेरे मदद में काम आएंगे और इन्हें लेकर तू रवाना हो जा। और वह माँ की यह बात सुनकर उन्हें लेकर रवाना हो गया। घूमते हुए एक नगर में पहुंचा। वहां उसने देखा कि एक बुढ़िया माँ रोती हुई जा रही है और पुआ बनाते जा रही है, जिसके कारण पूछा तो बूढ़ी माँ ने कहा, बेटा, इस नगर की पहाड़ी पर एक दैत्य रहता है। पहले वह नगर में आकर कई लोगों को खाने के लिए मारता था।
अब राजा हर घर से एक आदमी दैत्य के पास भेजते हैं और आज मेरे बेटे की बारी है इसलिए रो रही हूँ और उसी के लिए पुए बना रही हूँ। वह बोली, वह बोला, तू पुए मुझे खिला दे, तेरे बेटे की जगह मैं चले जाता हूँ। बूढ़ी माँ ने खीर पुए उसे खिला दिए, खा पी कर वह सो गया। रात को माँ के, जो राजा के सैनिक थे आए तो बूढ़ी माँ ने उसे भेज दिया। दैत्य के सामने पहुंचते ही वह उससे चौथ माता के आंखें जो दाने थे दैत्य की तरफ फेंक कर मारे। हे चौथ माता, यदि मेरी माँ मेरी सलामती के लिए यह व्रत करती है तो उस दैत्य का सिर कट जाए, उस बेटे ने कहा। तुरंत ही चौथ व्रत के प्रभाव से दैत्य का सिर कट गया, लड़का वापस आ गया। राजा ने उसे उपहार देकर विदा किया इस चमत्कारी कार्य के लिए। चलते हुए एक दूसरे राज्य में नगर में पहुंचा। इस नगर में आवा तभी पक, तभी पकता था जब एक इंसान की बलि दी जाती थी। सिपाहियों ने उसे पकड़कर आवे में चून दिया। लड़के ने आंखें लड़के ने आंखें में डाले, जो आंखें मतलब जो गेहूं होते हैं वह आवे में डाले और कहा कि हे चौथ माता, यदि मेरी माँ सच्चे मन से यह व्रत करती है तो आवा मेरी बलि लिए बिना ही झट से पक जाए। आवा तुरंत पक गया। आवे में से मिट्टी की तरह सोने चांदी के बर्तन निकलने। ऐसे में अंदर से लड़का बोला, बर्तन धीरे धीरे निकालना, मुझे लग नहीं जाए। राजा ने उसे आवे से निकाला और पूछा, इस आवे से तुम कैसे बच गए और सोने चांदी के इसमें से कैसे बर्तन निकल रहे हैं? पहले तो यह बलि मांगता था और बिना बलि दिए किसी भी तरह से यह बर्तन नहीं पकाता था। यह चमत्कार कैसे हुआ? कृपया राजा ने पूछा, मुझे बतलाए। लड़के ने कहा कि उसकी माँ चौथ माता का व्रत करती है, व्रत के कारण ही वह बच पाया है। राजा को विश्वास नहीं हुआ। उसने एक चांदी की सुराही मंगवाई और कहा कि सुराही की नल से निकल कर दिखाओ, तभी मैं मानूंगा और विश्वास करूंगा। भक्तजनों, लड़के की माता लड़के की जो है लड़के ने चौथ माता को याद कर कर कहा और आंखें सुराही अर्थात जो गेहूं के दाने होते हैं पूजा में रखे जाते हैं वह जो है सुराही के अंदर डाले और कहा, मैं भंवरा बनो सुराही से निकल जाऊं। लड़का भंवरा बनकर सुराही से निकल आया। राजा ने खुश होकर राजकुमारी की शादी उसके साथ करा दी और सभी लोगों को चौथ व्रत के चमत्कार के बारे में कहा और व्रत करने के लिए भी आदेश दिया। उसे माँ की याद आई। उसने राजा के पास जाकर खुद को नगर जाने की इच्छा व्यक्त की। राजा ने रथ, घोड़ा, हाथी और खूब सारा दान देकर, दहेज देकर उसे विदा किया। चौथ के दिन अपने नगर पहुंचा। वह अकेला पंसारी के यहाँ माँ का इंतजार करने लगा। सोचा चौथ है तो माँ यहाँ जरूर आएगी। चौ थोड़ी देर बाद लकड़ी जो है टेकती हुई उसकी बूढ़ी माँ उसे आते हुए दिखी। बेटा माँ के चरणों में गिर गया और खूब माफ़ी मांगने लगा, रो रो के जोर जोर से। माँ ने उसे तुरंत उठाया और गले लगाया और माफ़ किया।
लोग चौथ माता के सभी जयकारे लगाने लगे और उस नगर में सभी लोग चौथ माता का व्रत उसी दिन से पूर्ण रूप से करने लगे। हे चौथ माता, जैसे बूढ़ी माँ और उसके बेटे की हर एक पल आपने सहायता की, वैसे ही कथा सुनने और सुनाने वाले सभी भक्तों के जीवन में खुशियाँ भरना। आप सभी भी मेरे साथ बोलिए, जय श्री चौथ माता। माता रानी आपके जीवन में भी खुशियाँ बरकरार रखे, आपके बच्चे और पति की लंबी आयु करे, यही प्रार्थना करते हैं। इसके साथ ही आज चतुर्थी व्रत के दिन एक दूसरी नल दमयंती की कथा सुनी जाती है, वह भी आपको सुनाना चाहूँगी। साथ ही जानते हैं आज चंद्रोदय का क्या समय रहेगा। आज संकष्टी चतुर्थी के दिन चंद्रोदय का समय रात्रि आठ बजकर फोर्टी थ्री मिनट के आसपास रहेगा। आपके समय जो स्थान है वहाँ पर आठ बजकर तियालीस मिनट के आसपास चंद्रोदय हो जाएगा। थोड़ा बहुत दस पाँच मिनट का अंतर क्षेत्र के अनुसार हो सकता है, परंतु इस समय चंद्र देवता को अर्घ देकर आप अपने सातुड़ी तीज, कजरी तीज और विशेष तौर पर जो चतुर्थी व्रत है उसका पारण कीजिएगा। अब जानते हैं नल दमयंती की सुंदर कथा जो कि भाद्रपद माह में विशेष सुनी जाती है। कथा के अनुसार पूर्व काल में राजाओं में श्रेष्ठ राजा नल हुआ करते थे। उनकी रूपवती रानी का नाम दमयंती था। श्रापवश राजा नल को राज्य खोना पड़ा किसी कारण से और राजा रानी के वियोग का भी कष्ट सहना पड़ा। तब दमयंती ने इस व्रत के प्रभाव से अपने पति को प्राप्त किया। कहा जाता है राजा नल के ऊपर विपत्तियों का खूब अधिक पहाड़ टूट पड़ा था। डाकुओं ने उनके महल से धन, गजशाला से हाथी और घुड़शाला से घोड़े हरण कर लिए थे तथा महल को अग्नि से जला दिया। राजा नल भी जुआ खेलकर सब कुछ हारने लगे थे। नल असहाय होकर रानी के साथ वन को चले गए। श्रापवश रानी स्त्री से भी वियोग उन्हें झेलना पड़ा। कहीं राजा और कहीं रानी दुखी होकर पूर्ण रूप से जैसे तैसे अपना टाइम निकालने लगे। एक समय वन में दमयंती को महर्षि सरभंग के दर्शन हुए। दमयंती ने मुनि को हाथ जोड़कर नमस्कार किया और प्रार्थना की कि प्रभु, मैं अपने पति से कैसे मिल सकती हूँ और जीवन में जो विपदा चल रही है वह कैसे टले, कृपया मार्गदर्शन करें। सरभंग मुनि बोले, दमयंती, भादों की चौथ को एकदंत गणेश जी महाराज की पूजा करना, यह व्रत चमत्कार के स्वरूप में माना जाता है। तुम भक्तिपूर्ण और श्रद्धा और विश्वास से गणेश जी की चौथ का व्रत करो, तुम्हारे स्वामी निश्चित रूप से तुम्हें मिल जाएंगे। सरभंग मुनि के कहने पर दमयंती ने भादों की गणेश चौथ का व्रत आरंभ किया, विधान से पूजन किया और सात महीने में ही अपने पुत्र और पति को पूर्ण रूप से प्राप्त कर लिया। इस व्रत के प्रभाव से नल दमयंती को सभी सुख, राजसी ठाट बाट और संपन्नता प्राप्त हुई। विघ्न का नाश करने वाला तथा सुख समृद्धि देने वाला यह व्रत सर्वोत्तम कहा गया है। बोलिए श्री गणेश जी महाराज की जय।